अनंत चतुर्दसी ब्रत कथा एक बार महाराज युधिष्टिर ने राजसुय यग किया उस समय यग्यमंडप का निर्मान सुन्दर तो था ही अध्भूत भी था यह यग्यमंडप इतना मनोरम था कि जल और थल की भिनता प्रतीत ही नहीं होती थी जल में अस्थल तथा अस् ताबधानी करने पर भी बहुत से बैक्ती उस अध्भूत मंडप में धोखा खा चुके थे एक बार कहीं से तहलते तहलते दुर्योधन भी उस यग्यमंडप में आ गया और एक तालाब को अस्थल समझ उसमें गिर गया दुराबदी ने यह देखकर अंधों की संतान अंध यह कहकर उसका उपहास किया इससे दुर्योधन चड़ गया यह बात उसके हिरदय में बान समाल लगी उसके मन में दूएस उत्पन्न हो गया और उसने पांडवों से बदला लेने की ठान ली उसके मस्तिस्क में उस अपमान का बदला लेने के लिए बिचार उपजने लगे उसने बदला लेने के लिए पांडवों को दुरुत कीड़ा में हडा कर उस अपमान का बदला लेने की सोची उसने पांडवों को जुए में पराजित कर दिया पराजित होने पर परतिग्यां के अनुसार पांडवों को 12 वर्स के लिए बनवास भोगना पड़ा बन में रहते हुए पांडव अनेक कष्ट सहते रहे एक दिन भगवान स्री किष्ण जब मिलने आये तब युधिष्ठीर ने उनसे अपना दुख कहा और दुख दूर करने का उपाय पुछा तब भगवान स्री किष्ण कहते हैं तुम बिधी पुरुवक अनन्त भगवान का ब्रत करो इससे तुम्हारा सारा संकट दूर हो जाएगा और तुम्हारा खोया हुआ राजपुनह तुम्हें प्राप्थ होगा इसी संदर्व में भगवान स्री किष्ण उन्हें एक कथा सुनाते हैं प्राचिन काल में सुमंद नामक एक नेक ब्रहम तपस्वी था उसकी पत्नी का नाम दीख्छा था उसकी एक परम सुन्दरी धर्म परायन और जोरती में कन्या थी जिसका नाम सुसिला था सुसिला जब बड़ी हुई तो उसकी माता दीख्छा की मिर्थी हो गई पत्नी के मरने के बाद सुमंद ने करकसा नाम की इस्ती से दूसरा विवाह कर लिया सुसिला का विवाह ब्रहमन सुमंद ने कॉंडिले रिसी से करा दिया और बिदाई में कुछ देने की बात पर करकसा ने दामाद को कुछ इटें और पत्थरों के टुकरे बान कर दे दिये कॉंडिले रिसी दुखी हो अपनी पत्नी को लेकर अपने आसरन की ओर चले आए परंतु रास्ते में ही रात हो गई वे नदी टट पर संध्या करने लगे सुसीला ने देखा वहाँ पर बहुत सी इस्त्रियां सुंदर वस्त धारन कर किसी देवता की पूजा कर रही थी सुसीला के पूछने पर उन्होंने विधी पुर्वक अनंत ब्रत की महत्ता बताई सुसीला ने वही उस ब्रत का अनुष्ठान किया और 14 गाठो वाला डोरा हाथ में बांध कर रिसी कॉंडिले के पास आई कॉंडिले ने सुसीला से डोरे के बारे में पूछा तो उसने सारी बात बता दी उन्होंने डोरे को तोड़ कर अगनी में कॉंडिले डिसी डाल दिये इससे भगवान अनंत जी का अपमान हुआ परिनाम सरूप डिसी कॉंडिले दुखी रहने लगे उनकी सारी संपत्ती नस्ठ हो गई इस दरिदिता का उन्होंने अपनी पत्नी से कारण पूछा तब सुसीला ने अनन्त भगवान का डोराज जलाने की बात कही पस्चाताप करते हुए रिसी कॉंडिल अनन्त डोरे की प्राप्ती के लिए बन में चले गए बन में कई दिनों तक भटकते भटकते निरास होकर एक दिन भूमी पर गिर पड़े तब अनन्त भगवान प्रकट होकर कहते हैं हे कॉंडिल तुमने मेरा तिरसकार किया था उसी से तुम्हें इतना कस्ट भोगना पड़ा तुम दुखी हुए अब तुमने पस्चाताप किया है मैं तुमसे प्रसन नहूं अब तुम घर जाकर विधी पुर्वक अनन्त ब्रत करो चोदह बर्स प्रयंत ब्रत करने से तुम्हारा दुखदूर हो जाएगा तुम धन धाने से संपन हो जाओगे कॉंडिल ने वैसा ही किया और उन्हें सारे कलेसों से मुक्ती मिल गई स्री कृष्णी की आग्या से युधिष्टी ने भी अनन्त भगवान का ब्रत किया जिसके प्रभाव से पंडव महाभारत के युद में बिजय हुए तथा चीर काल तक राजिक करते रहे बोलो अनन्त भगवान की जय हर हर महादे कि आगर शरभा जासी कि एड़ बिशमें से ने भी सिसके प्रभाव से एड़िक हा हर महादे ख click option कि आगर दिसके प्रभाव झाल झाल